नमस्कार दोस्तों, Mind Merge Hub में आपका स्वागत है। आज हम लोग मार्केट का डिस्कशन कर लेंगे। पहले स्टार्ट करते हैं फाइनेंशियल न्यूज़ से। एंड पहला हम लोग देखेंगे, कल ही रात को आ, अपना रतन टाटा जी का निधन हो गया। वो नाइन टेन मतलब यानी कि कल इनका फॉर एवर आवर हैट्स। तो इनका क्या ही कहना है, इनका कोई भी हेटर्स नहीं है किसी भी फील्ड में, इवन कंपटीटर भी इसको हेट नहीं करते हैं। तो इनका कोई जवाब ही नहीं है, लाजवाब आदमी है। तो आगे देखेंगे F I S versus D I S. तो एफ आई आई ने टुडे सेल किया है फोर नाइन टू सिक्स, चार हज़ार नौ सौ छब्बीस करोड़ का, और डी आई टोटल बाय किया है तीन तीन हज़ार आठ सौ अठहत्तर करोड़ का। तो डेली लगभग एफ आई बेच ही रहा है, लगभग पाँच हज़ार करोड़ हो गया ऑलमोस्ट। आज उन्होंने सेल किया है एंड डी आई ऑलमोस्ट चार हज़ार करोड़ का बाय किया है। फिर भी थोड़ा सा पॉजिटिव आज क्लोज हुआ है मार्केट। तो आगे देखते हैं हिंदुस्तान जिंक्स का। हिंदुस्तान जिंक्स में कंपनी रिसीव 92 करोड़ का पेनल्टी। पेनल्टी किसके लिए? R S ten crore fine and custom duty demand from customer commissioner Tuticorin related to pre import condition on import under advance authorisation. तो इसके लिए 92 करोड़ का पेनल्टी लगाया है, 10 करोड़ का फाइन लगाया है। तो ये है हिंदुस्तान जिंक का। And the company believes there is strong merit and its case particularly given recent judicial rulings. तो ये है, अब जो रूल्स एंड रेगुलेशन है नहीं मानेगा तो क्या ही होगा। Future actions will be determined in due time. The company doesn't expect the order to significant effect of the financial operations और एक्टिविटीज़। तो सब कुछ लगभग स्लो हो जाएगा, धीमा हो जाएगा, ना इसको कुछ ऑर्डर्स मिलेगा। तो अगर इस तरह का होता है तो डिक्लाइन तो होता है। एंड इंडियन डीमैट अकाउंट की बात करें तो ओनली सितंबर में अभी तक सेवेंटी पॉइंट फाइव करोड़ मार्क ये क्रॉस कर गया है। जो अकाउंट्स होते हैं, डीमैट अकाउंट्स होते हैं, ये सत्रह करोड़ के आसपास एवं सत्रह करोड़ हो गया है। सिर्फ सितंबर मंथ में थ्री परसेंट बढ़ गया है मंथ टू मंथ अगर देखें तो। Forty three lakh new demat account add हुआ है। और seventh instant of monthly demat accounts getting added above forty, more than forty thousand है। वही सेम चीज़ है, तैंतालीस हज़ार के आसपास ऐड हुआ है इस महीने में एंड टोटल सत्रह करोड़ के ऊपर चला गया सिर्फ इंडियन डीमैट अकाउंट्स। सारे लोग को, सब लोगों को सिर्फ trading करना है, तुरंत पैसा बनाना है, इसके लिए सब लोग ओपन कर रहा है। लेकिन नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा लोग लॉस करता है, ये भी देखना चाहिए। एंड बल्क डील की बात करें तो आईडीएफसी में अच्छा खासा कैपिटल आया है। Principal capital Asia limited bought 81 lakh shares. अब आईडीएफसी क्या है, आईडीएफसी बैंक मर्ज हो रहा है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक से। तो इसका जिसके पास भी शेयर है, आईडीएफसी का जिसके पास भी शेयर है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का शेयर मिलेगा। तो ये आज से ट्रेडिंग बंद हो गया टेंथ अक्टूबर से। तो आगे देखते हैं क्या होता है। ऑलमोस्ट वन वन शेयर के बदले वन पॉइंट फाइव शेयर मिलेगा आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का। अगर किसी के पास भी है आईडीएफसी बैंक का शेयर्स तो उसको आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का शेयर मिलेगा। अगर सौ शेयर है तो डेढ़ सौ शेयर हो जाएगा। एंड भट भर्टोज लिमिटेड, तो इनमें भी ये सोल्ड हुआ है फोर्टी सेवन लाख का शेयर। और ज्योति स्ट्रक्चर, इसमें भी सेलिंग आया है नाइन्टी वन लाख शेयर का। तो ये रहा बल्क डील का। और हम लोग फोकस में क्या रखेंगे शेयर, सेम है ईबीज केमिकल वाटर एंड एक आईटी भी रखेंगे हम लोग फोकस में, क्योंकि आईटी सेक्टर का भी अच्छा खासा मूवमेंट आने वाला है, आज भी आया है, आगे भी आने वाला है। और अगर आज बात करें Nifty का, तो Nifty आज ऑलमोस्ट साइडवेज हो गया। थोड़ा सा ग्यारह बजे के आसपास, टेन ओ क्लॉक और टेन थर्टी के आसपास थोड़ा सा बुलिश मूवमेंट आया था, बट फिर से वहीं पे सेम पॉइंट पे आके साइडवेज हो गया। अगर इसका लेवल की बात करें तो डेली हम लोग लेवल वही देते हैं, तो पच्चीस हज़ार पचास, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फिफ्टी के अगर ऊपर गया तो बुलिश रहेगा। तो मैक्सिमम चांस है कल भी यहीं पे क्लोजिंग होने का। देखते हैं पच्चीस हज़ार पचास और चौबीस हज़ार नौ सौ पचास, तो ये दोनों मार्क ध्यान में रखिएगा, चौबीस हज़ार नौ सौ पचास, तो ये दोनों मार्क ध्यान में रखिएगा। अगर इसके ऊपर गया तो बुलिश ट्रेंड रखेंगे और इसके अगर नीचे रहा तो बियरिश रखेंगे। चौबीस हज़ार नौ सौ पचास के अगर नीचे रहा तो। ऑप्शन डेटा का बात करें तो ऑप्शन डेटा में देखेंगे कि Nifty का ये तो आज का है टेंथ अक्टूबर, नेक्स्ट वीक का देखते हैं एक्सपायरी का। अगर नेक्स्ट वीक का देखेंगे तो पच्चीस हज़ार दो सौ पे अच्छा खासा पुट राइटर कॉल राइटर बैठा हुआ है, यानी कि पच्चीस हज़ार दो सौ के ऊपर मार्केट जाना थोड़ा सा मुश्किल है। लेकिन इधर भी पच्चीस हज़ार के ऊपर अच्छा खासा पुट राइटर बैठा हुआ है, one point eight lakh, one point nine lakh. लेकिन ये है कि पच्चीस हज़ार नौ सौ पचास इसके ऊपर ज़्यादा कुछ नहीं है, पच्चीस हज़ार नौ सौ के आसपास अस्सी अस्सी हज़ार के आसपास बैठा हुआ है पुट राइटर। लेकिन अगर कॉल राइटर की बात करें तो पच्चीस हज़ार दो सौ के पच्चीस हज़ार पे वन पॉइंट सिक्स लाख, पच्चीस हज़ार पचास के ऊपर अड़तालीस हज़ार, पच्चीस हज़ार सौ, तो ये है, फिर जाके पच्चीस हज़ार दो सौ के ऊपर रेसिस्टेंस बैठा हुआ है। ये Nifty का बात है। और अगर bank Nifty का देखें तो bank Nifty में अच्छा खासा मूवमेंट आया था आज, ओपन हुआ है यहाँ पे, अच्छा खासा बुलिश हुआ है, फिर जाके नीचे आया, फिर ऊपर जाके। ये बैंकिंग सेक्टर जितना भी फाइनेंशियल इंडेक्स है वो आज मूवमेंट इसलिए आया क्योंकि एचडीएफसी में अच्छा खासा बुलिशनेस रहा है, बाइंग आया है। ये देखिए अगर एचडीएफसी का देखेंगे तो ये ओपन हुआ है ऑलमोस्ट यहाँ पे 1639 के ऊपर और क्लोज हुआ है 1633 के, 63 के ऊपर। ऑलमोस्ट 29 पॉइंट से 1.8 परसेंट से ये आज पॉजिटिव क्लोज हुआ है। इसके लिए बैंकिंग सेक्टर जितना भी है वो पॉजिटिव क्लोज हुआ है आज। तो डीआईआई ने अच्छा खासा इसमें बाइंग किया है, इसको इंडेक्स को ऊपर रखने का कोशिश किया है। तो अगर एक बात आप देखेंगे तो जिस मिड कैप जस्ट सारे इंडेक्स के अपोजिट चलता है। अगर सब पॉजिटिव जाएगा तो मिड कैप निगेटिव जाएगा, ये देखिए, और सब अगर पॉजिटिव निगेटिव जाएगा तो मिड कैप पॉजिटिव जाएगा। Mid cap and Nifty next fifty, मैंने हमने कल भी बात डिस्कस किया था, Nifty नेक्स्ट फिफ्टी जल्द ही ये एक लाख के ऊपर आने वाला है, एक लाख को टच करने वाला है। देखते हैं कभी करता है। अगर ये भागेगा तो ऑलमोस्ट वन थाउजेंड पॉइंट भागता है, आपकी आपकी तरफ जाता है, और अगर गिरता है तो only one thirty points, one fifty points. अगर बैंक bank Nifty की बात करें तो bank Nifty भी सेम ऊपर आज बुलिश की तरफ गया है, क्योंकि H D F C bank का, अगर bank Nifty का वाई डेटा देखेंगे, ओपन होने देते हैं, थोड़ा हमारा नेट स्लो है, क्या ही किया जाए। ओके, तब तक ये देख लेते हैं। Bank Nifty में अभी बुलिश रहने का ही चांस है, तो ये लेवल देखेंगे fifty one thousand six hundred, अगर इसके ऊपर वो रहता है, ओपन होता है तो बुलिश ही रहेगा, और सेकंड सेकंड अगर है तो fifty one thousand eight hundred यहाँ तक जाने का चांस है। और अगर डाउन साइड देखेंगे fifty fifty one thousand four fifty, फिर fifty one thousand three fifty second level. तो ये देखेंगे अगर इसके आसपास रहा तो ठीक है। ये ओपन हो गया अपना ओ आई bank Nifty का। Bank Nifty का ओ आई अगर देखेंगे तो कॉल लेटर उतना अच्छा खासा है नहीं, ओनली फिफ्टी टू थाउजेंड के ऊपर वन वन लाख के आसपास है, उसके नीचे forty five thousand, forty thousand, तो इतना ही है। अगर पुट राइडर की बात करें तो यहाँ तो फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर है, तो मुझे लगता है कि नेक्स्ट वीक भी fifty one thousand one hundred and fifty two thousand इसी के बीच क्लोजिंग देना चाहिए। और जो अभी चल रहा है वो चल रहा है fifty one thousand five hundred, तो ऑलमोस्ट मिडिल में है, तो देखते हैं क्या होता है वन वीक में। और अगर फिन फिन Nifty की बात करें तो फिन Nifty भी यही है। और ये चीज़ देखना है, देखिए बीएसई ने तो डिक्लेयर कर दिया कि हम वीकली एक्सपायरी जो होने वाला है वो Sensex का होगा, बीएसई ने ये डिक्लेयर कर दिया है। बट एनएसई का भी पेंडिंग है, Nifty रहेगा या फिर Nifty रहेगा या bank Nifty रहेगा, तो ये देखना है।
कोई एक ही रख सकता है क्योंकि वीकली एक्सपायरी ओनली टू रहेगा, बाकी सब मंथली एक्सपायरी रहेगा। तो देखते हैं एन एस ई क्या डिसाइड करता है, अभी तक तो डिसाइड नहीं हुआ है। Only I think thirty five days और है, थर्टी फाइव डे या थर्टी एट डेज़ और है एक्सपायरी होने का। अगर फिन Nifty की बात करें तो सेम बिहेवियर इसका bank Nifty की तरह रहा है क्योंकि एच डी एफ सी की वजह से, तो ये सेम सिमिलर रहेगा whatever we have discuss in bank Nifty. And mid cap की बात करें तो मिड कैप, मिड कैप आज नीचे की तरफ काफ़ी one almost half percent point four four percent नीचे गया है फिफ्टी सिक्स पॉइंट से। और अगर इसका लेवल की बात करें तो फर्स्ट लेवल देखेंगे इसका twelve thousand and fifty, second level इसका रहेगा थर्टीन थाउजेंड, और इसके अगर नीचे देखेंगे तो twelve thousand and eight fifty. तो ये लेवल देखेंगे, तो ये लेवल ध्यान में रख के Sensex, Sensex तो ये वीकली एक्सपायरी होने वाला है बीएसई की तरफ से, तो Sensex का क्या ही कहना, ये तो अच्छा खासा मूवमेंट देता है क्योंकि बहुत बड़ा इंडेक्स है। तो इस ये भी ऑलमोस्ट साइडवेज ही रहा, थोड़ा सा स्टार्टिंग में मूवमेंट दिया eighty two thousand three hundred and sixteen और उसके बाद eighty, eighty one thousand six twenty four के आसपास आके क्लोज हो गया। इसका अगर क्लोजिंग की बात करें, लेवल की बात करें तो eighty one thousand eight hundred ये लेवल देखेंगे, अगर इसके ऊपर गया तो फिर एटी टू थाउजेंड ये देखेंगे। क्यों वैसे इतना मूवमेंट देना इजी है, इतना Sensex के लिए उतना बड़ा बात नहीं है। और अगर नीचे की बात करें तो eighty one thousand five hundred फिर एट्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड, तो ये देखेंगे। तो कल Sensex का एक्सपायरी है, देखते हैं कल क्या होता है। और बैंकेक्स की अगर बात करें तो बैंकेक्स भी सेम फाइनेंस सेक्टर है, तो same similar bank Nifty fin Nifty की तरह ये बिहेव किया है। Nifty, Nifty नेक्स्ट फिफ्टी ये तो नीचे की तरफ गया है, और इसका अगर लेवल देखें तो ये ऑलमोस्ट यहाँ पे देखिए सपोर्ट बना रहा है seventy five thousand three hundred के पास। तो अगर इसके ऊपर गया, इस सपोर्ट के अगर ऊपर गया, अगर लंबा देखेंगे तो यहाँ भी देखिए, यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट बनाया, फिर यहाँ भी एक बार यहाँ से ऊपर चला गया, यहाँ से भी ऊपर चला गया। अगर इसके थोड़ा सा भी ऊपर गया तो ये seventy five thousand six hundred and seventy five thousand eight hundred यहाँ तक जाने का संभावना है। और अगर नीचे गया तो seventy five thousand two hundred and seventy five thousand.
तो ये देखिएगा इंडिया विक्स आज फोर परसेंट से डाउन रहा। आज साइडवेज ही मार्केट था, वॉलेटाइल कुछ था ही नहीं, वॉलेटिलिटी, तो इसके लिए ये इंडिया विक्स ऑलमोस्ट थर्टीन पॉइंट फाइव के आसपास रहा है। H D F C bank की बात करें तो ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर लिया, ये अच्छा खासा मूवमेंट दिया है, ट्वेंटी नाइन पॉइंट से प्लस में रहा। आई सी आई सी आई की बात करें तो ये ठीक है, मूवमेंट दिया बट साइडवेज ही रह गया, पॉइंट सिक्स फाइव पॉइंट से ये क्लोजिंग दिया है ऑलमोस्ट one thousand two hundred forty four के ऊपर। और रिलायंस की अगर बात करें तो रिलायंस भी नॉर्मली सेवन परसेंट से आस-, आसपास माइनस में क्लोजिंग हुआ है। हिंदुस्तान, हिंदुस्तान यूनिलीवर एफ एम सी जी है, ये फोर्टीन पॉइंट से आसपास क्लोजिंग दिया है two thousand seven hundred fifty four के ऊपर। आज अगर हम लोग ट्रेड का बात करें तो हमने एक ट्रेड लिया था, सेलिंग किया था Nifty में, क्योंकि Nifty का एक्सपायरी था, तो twenty five thousand two hundred का कॉल हमने सेल किया था एंड इसको हेज करने के लिए twenty five thousand six fifty का हमने कॉल सेल किया था। तो ये हमने सेल किया था twenty five point zero five rupees पे, जो कि लास्ट में आते थे जीरो हो गया। और ये सेल बाय किया था सेवेंटी पैसे में, जो कि ये भी जीरो हो गया। इसमें सिक्सटीन पैसे, सिक्सटीन रुपीज़ मेरे को मतलब नुकसान हुआ, घाटा हुआ, और इसमें सिक्स ट्वेंटी फाइव रुपीज़ फ़ायदा हुआ। तो final six zero eight, only one lot ही किया था। स्टार्टिंग में हम लोग वन लॉट करते हैं, हमने टारगेट लिया हुआ है कि देखते हैं क्या होता है वन लॉट से, कब तक हम लोग प्रॉफिट बना पाते हैं, कब तक हम लोग प्रॉफिट बुक कर, कर पाते हैं। बाकी आप लोग भी सीखिए, देखिए, अगर कुछ क्वेश्चन हो तो आप लोग हम लोगों से पूछ सकते हैं कमेंट करके। धन्यवाद।